यह लोग तंतर में हमारी जीत है एक बार जोरदर जेकार अनोजी भरत मता की यह लोग तंतर में हमारी जीत है क्योंकि आप यह देखना इतने दिनों में यह जो लोग बोल रहे थे कि भाईया सबके नमांकन हो रहे हैं तभी 14 लोगों नमांकन किये हैं आज 3 बजे के बाद भी अधिकारी जी लगे हुए हैं और आप देखना आज कितने नमांकन होंगे 200% इजाफा होगा 200% नमांकन के अंदर अगर 14 हुए थे आज तक तो आज कम से कम 30 होंगे 30 और ये किस की बदोलत होंगे सोचल मीडिया पे आप सब की ताकत की बदोलत होंगे मैंने जो आवाज उठाई थी सबने शेर किया सबने आवाज उठाई ये ये वहां तक आवाज पहुंची सुबह से मैं लगा हुआ था फोन कर रहा था अंतत है हमारा और बाकी लोगों का भी नमांकन हुआ है मैं Election Commission of India दिल्ली जिनोंने हमारे वाज सुनी यहां पे बात की होगी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं धन्यवाद देता हूं हमारे सरका इतना इन्होंने सयोग किया और हमारी पूरी टीम का धन्यवाद और स्रसल मीडिया पर जितने लोग हैं आप सब का धन्यवाद हमारी जीत आज हो चुकी है हम चार जून का इंतजार नहीं करें जितना हम लड़े हैं मारी जीत हो चुकी है कोई पर्चा उठा ले मैंने पहले ही गाता हमने उठाएंगे आज हमारा पर्चा दर्ज हो गया अब जो है कुछ भी होता है जो चार दिन बाद एकदम कनफर्म हो जाएगा उसके बाद कनफर्म होने के बाद चुनाव सीन आने के जान से लगेंगे अभी भी हमें जो है ने एक कदम अभी वें पीछे हैं अभी बहुत सारी चीजें वह एक डेट है कि हां भी इस तारीक को जो है एक दम कनफर्म हो जाएगा उस तब तक का इंतजार करते हैं उसके बाद लगेंगे मोधी जी अपने अंताज में यहीं बोल है अरे भाईया मैंने तो टाइम टू टाइम ना मांकन किया था यह रंगीला ने तो तील बजे के बाद किया है तो इस बात के लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद अधिकारियों का जितने हमारे यहां पे पुलिस के अधिकारी लगे हुए थे अंदर अधिकारी हैं सबका देने बाद बड़ा सुकून मिला आज की तस्वीर देख करके बड़ा सुकून मिला मैंने का कितने लोग हैं सीधा चले जाते हैं भारते लाते हैं हमने आवाज उठाई सोसल मीडिया पर इतना ट्रेंडिंग करया ट्रेंड हो रहा था कल से अख़बारों में छपा हर्द लोगों ने दिखाया बनारस वारानसी कासी को इसलिए हमने चुना कि यह मोदी जी कहते हैं कि मुझे तो गंगा मैया ने गोद लिया है तो मैंने का क्यों आपको ले सकते हैं अब मुझे भी गंगा मिया ने गोद लिया है और बाकी लोगों को भी गोद लिया है अम गोदी जैसे निकलने वाले तोड़ी हैं लेकिन ज obs जो है मैं यह कहना चाहूँगा कि मैं सबसे पहले कुछ काओंगा क्योंकि मैं तीन दिन से बहुत ज्यादा अब मुझे बहुत सुकुन और बहुत खुशी है सर सेंट्रल मिनिस्टर जो आये थे मोदी जी आये थे उनके लिए कैसे परिंदा भी पर नहीं मार सकता था हम यहां पर घूम रहे हैं लोग भी घूम रहे हैं जा रहे हैं हमारे मीडिया पर दिखाई थी आप सब लोगां का सयोग था अभी भी हमें सोचल मीडिया से बहुत सारे लोग ताकत देंगे और हम यहां पर लड़ेंगे और सिर्फ उसकी वज़े से यहां पर लड़ाई होगी वह पूरा देश देखेगा आप देख रहे हो दस साल पहले मैं उ इतना से हो किया है सबसे पहले तो मैं उनसे सबसे माफि मांगूँगा जिनका फोन मैंने आठ नो तारिक से लेकर आज तक उठाया नहीं या उठाया है तो मैंने प्यार से भी बोला मैं ने का सर मेरेको आप टाइम दीजी तेरा तरिक उसके बात-बात कर लोगा अब 13 निक तो यह जो चीज है यह आप सब कई प्यार है और आप सब से रूबरू होते ही रहेंगे यह तो उसमें कोई डाउट नहीं नहीं हो पाया दुखियों के लोग चले गए तो क्या ऐसे लोगों से कुछ आप अपने लिए पक्ष में उनकी ताकत बनके ही खड़ा था दो दिन से उन्हीं की ताकत बनके खड़ा था मैं यहां से चला जाता कोमेडी में वापस लग जाता कुछ नहीं निकलना था मैं उनकी ताकत मैंने खुद में महसूस की मैंने इनकी ताकत बनके मैंने उनकी बात कि रहें मैंने इसे बोला ही नहीं कि मेरा पर्चा खारीच कर दिया है मे सारे हम मिल करके एक ही हैं ये उनको संदेश देना जाता हूं और मैं कह रहा हूं आप आज का ये जिल्ट देखना आप आज की जो देखो गए ना रिजल्ट की कितने लोगों ने नमांकन किये तो आपके दिल को सुकुन मिलेगा ये मेरा बरोसा है